Hello friends, welcome to study news. इस वीडियो में हम लोग नई उड़ान नई पहचान के तहत one district one product scheme के बारे में जानेंगे। इस कार्यक्रम का उद्देश्य है कि शिल्पकारों और कारीगरों के उत्पादों को प्रोत्साहित किया जाए और इन उत्पादों को अपनी पहचान मिले। UP सरकार ने इस योजना को 24 जनवरी 2018 में ही लॉन्च किया था और इस दिन Uttar Pradesh दिवस भी होता है, तो इस दिन One District One Product का उद्घाटन किया गया था। इसका उद्घाटन Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने किया था। इस योजना से UP के कारीगरों को काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है। इसके द्वारा बनाए गए उत्पाद के बिक्री को प्रोत्साहित करना इसका मकसद है, जिससे जिला स्तर पर रोजगार पैदा हो सके। इस योजना के अनुसार Uttar Pradesh के सभी जिलों के एक विशेष प्रोडक्ट को चूज़ किया जाता है और उसके प्रोडक्शन में काफ़ी ध्यान दिया जाता है, जिससे वो अपने ग्लोबली पहचान बना सके, वैश्विक स्तर पर काफ़ी अच्छी पहचान बना सके और इससे लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, क्योंकि जब नए नए सेक्टर्स खुलेंगे, हर एक ज़िले की अपनी एक पहचान होगी, तो वहाँ पे रोज़गार भी उपलब्ध होगा। आप लोगों को तो पता ही होगा कि UP में कई ऐसे प्रोडक्ट हैं जो देश में और कहीं उपलब्ध नहीं है, जैसे विश्व प्रसिद्ध Chikankari कपड़े, बनारसी साड़ियाँ, दुर्लभ काला नमक चावल, ऐसे ही कई सामान हैं। इनमें से तो बहुत सारों को GI TAG भी मिला हुआ है। GI TAG का मतलब तो आप जानते ही होंगे, जिसे भौगोलिक संकेत कहते हैं। ये टैग सामानों को दिया जाता है जो केवल विशिष्ट क्षेत्र में ही उसका प्रोडक्शन होता है। इस टैग से उसकी विशेषता भी बढ़ जाती है। UP में ऐसे कई प्रोडक्ट हैं जो अपनी पहचान इस समय खो रहे हैं और उन्हें नई पहचान देने की भी ज़रूरत है, जिससे उस उत्पाद से उस क्षेत्र का भी नाम हो सके, जैसे हींग, देसी घी, कांच के प्रोडक्ट, चमड़े से बनी हुई वस्तुएं। और ऐसे भी कई वस्तुएं होंगी जो आप लोग पहले से यूज़ कर रहे होंगे, Uttar Pradesh में बने होंगे और ऐसे प्रोडक्ट को आप यूज़ बहुत आसानी से कर रहे होंगे, लेकिन आपको जानकारी नहीं होगी क्योंकि इन प्रोडक्ट को अभी तक वो पहचान नहीं मिल पाई है जो इसे मिलनी चाहिए थी। इन जैसी तमाम औद्योगिक इकाइयाँ हैं जिन्हें आधुनिक मशीनों की ज़रूरत है और इनके प्रचार करने की भी ज़रूरत है। अब आपको यहाँ पर स्क्रीन पर ज़िलों के जो एक एक प्रोडक्ट चुने गए हैं इनकी लिस्ट यहाँ पर है, जैसे आगरा के लिए चमड़ा उद्योग या चमड़ा उत्पाद, अमरोहा के लिए वाद्य यंत्र जैसे ढोलक, अलीगढ़ के ताले आप जानते ही बहुत प्रसिद्ध हैं, आजमगढ़ की काली मिट्टी की कलाकृतियाँ बहुत प्रसिद्ध हैं, अयोध्या के गुड़। इसी प्रकार से यहाँ पर आप लिस्ट में देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, जैसे जालौन के जूते, हमीरपुर के हींग, हाथरस के हैंडलूम से बनी हुई वस्तुएं। और सेकंड यहाँ पर आप देख सकते हैं बलिया की बिंदी उत्पाद, बस्ती के काष्ठ कला, बांदा के सजर पत्थर शिल्प और इसी प्रकार से और भी हैं जो लिस्ट में दिए हुए हैं। इसी प्रकार से हर एक ज़िले के विशिष्ट उत्पाद को प्रोत्साहन इसके तहत दिया जा रहा है।
इस प्रोग्राम से चुने गए उत्पाद क्षेत्र में आय और स्थानीय रोजगार में वृद्धि होगी। इससे आर्ट के स्थानीय आर्टिस्टों को भी फ़ायदा होगा। प्रोडक्ट की गुणवत्ता और कौशल विकास में भी सुधार होगा। इस प्रोग्राम से प्रोडक्ट के पैकेजिंग और ब्रांडिंग भी अच्छी होगी, क्योंकि जब एक ही ज़िले में कोई चीज़ का विकास ज़्यादा होगा तो उसकी ब्रांडिंग करना आसान होगा और ज़िलावार उसकी प्रसिद्धि भी बढ़ेगी। प्रोडक्ट को पर्यटन से जोड़ा जाएगा और जो आर्थिक समस्या और जो क्षेत्र असंतुलन है, इसके मुद्दे को भी अच्छे से हल किया जा सकता है इसके तहत। और जब ये प्रोग्राम छोटे लेवल पर सक्सेस होगा तब इसे नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल तक पहुंचाया जाएगा। इस प्रोग्राम के ज़रिए काम करने वाले कारीगरों को फैक्ट्री और विकास करने के लिए नई यूनिट खोलने के लिए लोन भी दिया जाएगा, जिससे उन्हें पैसों की प्रॉब्लम ना हो। अब बात करते हैं One District One Product के अंडर कई सब स्कीम्स भी हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, फर्स्ट है common facility centre scheme, second है marketing development assistance scheme, third है फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम जिसमें मार्जिन मनी स्कीम है, फोर्थ है Skill development scheme. इन सभी स्कीम के जरिए कारीगरों की हेल्प की जाएगी, जैसे कि पैसों की प्रॉब्लम हो तो फाइनेंशियल असिस्टेंस से उत्पादों को मार्केटिंग के लिए, और जो नए लोग इन प्रोडक्ट को बनाना चाहते हैं लेकिन उन्हें कोई जानकारी नहीं है तो स्किल डेवलपमेंट के जरिए उन्हें सिखाया भी जाएगा और ख़ुद का उद्योग खोलने के लिए प्रोत्साहित भी किया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले समय में इस प्रोग्राम से लगभग 25 लाख लोग जो बेरोजगार युवा हैं उन्हें 2022 में नौकरियां मिलेंगी और साथ में राज्य का GDP 2% तक बढ़ जाएगा। और ये भी हो सकता है कि आने वाले समय में इन प्रोडक्ट को अंतर्राष्ट्रीय मान्यताएं भी मिल जाएं। कुछ को तो मिली भी हैं, जैसे आप सभी को पता ही है कि बनारसी साड़ी का नाम इंटरनेशनली कितना फेमस है। इसी तरीके से मूर्तियां जो लकड़ियों की बने होते हैं, इसी तरह बाकी सभी प्रकार की काफ़ी अच्छी मार्केटिंग होती है इन सब वस्तुओं की, जिससे UP का भी नाम होता है और इससे आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को भी हासिल किया जाएगा। One District One Product के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में kangna ranaut को 2021 के लिए चुना गया है। इस योजना का बजट 2018-19 में 250 करोड़ रुपए था क्रियान्वयन के लिए और इसे UP में सभी 75 जिलों में पारंपरिक उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए लागू भी कर दिया गया था और इससे लोगों का पलायन भी रुकेगा, इसकी आशा है, क्योंकि जब रोजगार नहीं मिलता तभी लोग क्षेत्र से पलायित होते हैं और बड़े शहरों में जाके किसी न किसी छोटे इंडस्ट्री में या बड़े इंडस्ट्री में कम पैसों पे भी काम करने के लिए मजबूर होते हैं। इस प्रोग्राम से सुविधा केंद्र भी खोले जाएंगे जिनसे लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। ODOP One District One Product को डिस्ट्रिक्ट इज़ एक्सपोर्ट हब पहल के साथ संचालन के स्तर पर जोड़कर वाणिज्य विभाग की सहायता से लागू किया जा रहा है और आने वाले समय में 2021 से 2025 तक इसे।
दस हज़ार करोड़ रुपए इसमें खर्च करने की संभावनाएँ हैं। ये स्कीम 707 जिलों में, सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा इस प्रोग्राम के लिए अनुमोदित कर दिया गया है, जिसके लिए सत्रह राज्यों में पचास से अधिक इंक्यूबेशन सेंटर खोले जाएँगे और इसकी मंजूरी भी दे दी गई है, जिससे नए उद्यमियों को कई प्रकार की मदद मिलेगी। तो इस वीडियो में मैंने आपको One District One Product के बारे में बताया। इससे रोज़गार मिलने में काफ़ी आसानी होगी, उद्यमशीलता बढ़ेगी और हर डिस्ट्रिक्ट वार जो उनके विशिष्ट प्रोडक्ट हैं उसको भी काफ़ी प्रोत्साहन मिलेगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दी One District One Product के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.